नमस्कार दोस्तों, आज हम आप सबके सामने एक और नए टॉपिक को लेकर के हाजिर हैं। घुटनों के दर्द से निजात पाने के लिए तेल। जी हाँ दोस्तों, हमने पिछली बार बताया था ऑयल मसाज करें या गर्म पानी से मसाज करें, पर इस बार एक और औषधि के बारे में हम आपको बता रहे हैं जिससे कि आपको लाभ मिलेगा। घुटने का दर्द कम करने के लिए कनीर के पत्ते उबालकर अच्छे से पीस लें और मीठे तेल में मिलाकर लेप करें। इससे घुटनों के दर्द में आराम मिलता है और दर्द चला जाता है, गायब हो जाता है। अगर घुटनों में दर्द ज़्यादा हो या जोड़ों का दर्द सता रहा हो तो कड़वे के तेल में अजवाइन और लहसुन को जलाकर तैयार किए हुए तेल की मालिश करने से भी Jodo Ke Dard में फ़र्क दिखेगा और इस तेल को शरीर पर लगाने से बदन का दर्द भी दूर हो जाता है। सहजन की पत्तियां बारीक पीसकर सरसों के तेल में हल्का सा पका लें। इस तेल से घुटनों में मालिश करें, इससे भी आपको लाभ मिलेगा। ये बहुत ही अच्छा घरेलू नुस्खा है दोस्तों। दाल में सहजन की फलियां डालकर पकाएं और खाना खाते समय फलियों को चूस कर खाने से भी फ़र्क दिखेगा। सुबह भूखे पेट तीन चार अखरोट की गिरी खाने से घुटनों के दर्द में आराम मिलता है। नारियल की गिरी खाते रहने से घुटनों का दर्द कम हो जाता है। अरंध के पत्ते और मेहंदी पीसकर लेप करने से भी घुटनों का दर्द खत्म हो जाता है। उम्र बढ़ने की वजह से जोड़ों में दर्द रोकने के लिए रोज़ सुबह शाम तीन चार मेथी के दाने ताज़े पानी के साथ लेने से भी लाभ होता है। सुबह शाम दो मिनट के लिए भद्रासन का अभ्यास करने से भी घुटने बहुत मजबूत होते हैं और आपके घुटनों में दर्द होना बंद हो जाता है दोस्तों। धन्यवाद। अगली बार हम आपसे मिलेंगे एक और नए टॉपिक पर। अगर हमारा चैनल आपको अच्छा लगता है, हमारे सुझाव अच्छे लगते हैं, तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट बॉक्स में अपने कीमती सुझाव और अगर आपकी कोई अन्य समस्या हो जिससे निजात पाना चाहते हो आप, तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखें। हम आपकी भरपूर कोशिश करेंगे मदद करने की। धन्यवाद।